नमस्कार दोस्तों, competition community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। FTR वीडियो सीरीज में भारत की अर्थव्यवस्था संबंधित प्रश्नों के साथ मैं हूं आकाश सिंह। इस वीडियो पर हम मुख्य रूप से जिस टॉपिक से चर्चा करने वाले हैं वह है भुगतान का संतुलन। तो यह भुगतान का संतुलन होता क्या है, उससे पहले ही हम एक प्रश्न देख लेते हैं और उसके बाद इस टॉपिक के डिस्क्रिप्शन पर हम जाएंगे। सबसे पहला प्रश्न ही हम यहाँ पर चर्चा पर लाते हैं। पहला प्रश्न कहता है, बंद अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसमें, अर्थात बंद अर्थव्यवस्था से संबंधित यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं और उसमें से एक सही ऑप्शन का चयन करके हमें बंद अर्थव्यवस्था को समझाना होगा। इस चारों ऑप्शन पर जाएं उसके पहले ही हम इसका मतलब समझ लेते हैं। देखिए, जब भी कोई एक अर्थव्यवस्था को आप बंद अर्थव्यवस्था कहें या फिर एक बहुत ही आसान भाषा में किसी एक देश को, कंट्री को जब हम क्लोज्ड इकोनॉमी या बंद अर्थव्यवस्था कहते हैं, इसका अर्थ यह है कि वह देश आर्थिक स्तर पर बाहरी दुनिया के लिए अपने आप को सीमित रखा हुआ है, अपने आप को बंद रखा हुआ है। अर्थात ना तो वो निर्यात करता है, ना ही वह देश आयात करता है, या फिर आप कह सकते हैं कि किसी भी प्रकार की आर्थिक गतिविधियों का यहाँ पर आदान प्रदान नहीं होता। ऐसी अर्थव्यवस्था जो बाहर या फिर वैश्विक स्तर के लिए वो बंद हो, ऐसी अर्थव्यवस्था को हम बंद अर्थव्यवस्था कहते हैं। ठीक इसके विपरीत अगर आप खुली अर्थव्यवस्था या ओपन इकोनॉमी को समझें तो वह ऐसी अर्थव्यवस्था होगी जो दूसरे देशों के साथ में आयात निर्यात करती हो या फिर उसकी सीमाएं आर्थिक स्तर पर वैश्विक देशों के लिए खुली हो। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का सही उत्तर हमें दिखता है ऑप्शन डी, ना तो निर्यात ना ही आयात होता है। अब इस क्वेश्चन को पहले हमने डील किया, अब उसके बाद हम ये भुगतान का संतुलन क्या होता है उसे समझते हैं। जब भी कोई एक देश खुली अर्थव्यवस्था की श्रेणी में आ जाती है, उदाहरण के तौर पर हमारा प्यारा भारत, जब भी हमारा देश हम खुली अर्थव्यवस्था के तौर पर देखें, इसका तात्पर्य यह है कि हमारा देश बाहरी दुनिया के लिए आर्थिक स्तर पर खुला हुआ है। अर्थात हमारे सीमाओं पर विदेशी वस्तुएं आते हैं जिसे हम आयात कहते हैं और हमारी वस्तुएं विदेशी सीमा के पार जाती है जिसे हम निर्यात कहते हैं। जब हमने ओपन इकोनॉमी समझ लिया कि भारत के उदाहरण के तौर पर देख रहे हैं, तो ऐसी ही वैश्विक स्तर पर सारी खुली अर्थव्यवस्था और बंद अर्थव्यवस्थाओं की क्या आर्थिक गतिविधि हुई है साल भर में, उसका एक व्यवस्थित अभिलेख तैयार किया जाता है, एक सिस्टमेटिक रिकॉर्ड तैयार किया जाता है। उस सिस्टमेटिक रिकॉर्ड को आईएमएफ यहाँ पर निरीक्षण करती है। आईएमएफ के निर्देशों के द्वारा ये अभिलेखों का निर्माण किया जाता है। इस व्यवस्थित अभिलेख कहने से तात्पर्य है कि रिकॉर्ड, लेकिन कैसा, सिस्टमेटिक। अब वो सिस्टमेटिक किस प्रकार से होता है, तो वह सिस्टमेटिक इस प्रकार से आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। जो भी यहाँ पर पैरामीटर लिखे हुए हैं, जो भी यहाँ पर कंपोनेंट है, ये सारे ही देश जो आईएमएफ के सदस्य होते हैं उन्हें अपने देशों की, अपनी देश की वैश्विक स्तर पर जो भी आर्थिक गतिविधि हुई है उनका इस प्रकार से अभिलेख तैयार करना होता है। हमारे देश में यह जिम्मेदारी आरबीआई को सौंपी गई है। आरबीआई भारत देश के बैलेंस ऑफ पेमेंट को मेंटेन करता है और साथ ही इन कंपोनेंट के सामने में जो राशियां लिखी जाती हैं उसे डॉलर पर लिखा जाता है आईएमएफ के निर्देशों के द्वारा।
अब जब ये भुगतान का संतुलन यहाँ पर सिस्टमेटिक यहाँ पर है तो इसका अब प्रयोग क्या होता है, इसकी सहायता से हम क्या कर सकते हैं, या फिर भुगतान का संतुलन मेंटेन करना ही क्यों होता है। भुगतान के संतुलन पर जब एक देश का वैश्विक स्तर पर वस्तुओं के आदान प्रदान की यहाँ पर आप प्रवृत्ति देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सा देश अब निर्यातक देश बन रहा है, कौन सा आयातक बन रहा है, कहाँ पर विदेशी प्रत्यक्ष निवेश या फिर एफडीआई आ रहा है, कहाँ पर डॉलर की फ्लो ज़्यादा है, कहाँ पर डॉलर की फ्लो कम है, कौन सी अर्थव्यवस्था किस प्रकार की अपनी प्रवृत्ति बदल रही है। इन सारे ही चीज़ों का विश्लेषण हम आसानी से इस भुगतान के संतुलन के रिकॉर्ड के, उनके आंकड़ों के एनालिसिस से हम समझ सकते हैं। अब जब इन कंपोनेंट को आप देखें तो सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि ये कंपोनेंट जो लिखे हुए हैं उनका तात्पर्य क्या है और किस प्रकार से इन अभिलेखों को व्यवस्थित किया जाता है। देखिए, यहाँ पर आपको भुगतान का संतुलन दिख रहा होगा जिसे हमने दो खातों में यहाँ पर विभाजित किया। एक है करंट अकाउंट चालू खाता और दूसरा है कैपिटल अकाउंट पूंजी खाता। चालू खाता में जो यहाँ पर घटक दिख रहे होंगे उसमें अगर आप देखें तो विजिबल या दृश्य है और उसके बाद आपको यहाँ पर इनविजिबल या अदृश्य दिख रहे होंगे। दृश्य कहने का तात्पर्य यह है कि कुछ ऐसी आर्थिक गतिविधि जिसे हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, which can be seen, which can be touched. और ये जो विजिबल्स है उसके अंदर क्या आता है तो वस्तु और सेवाओं का आयात और निर्यात, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट। मतलब कि अगर भारत के परिप्रेक्ष्य में देखें तो भारत ने जितनी यहाँ पर वस्तुओं का या जितने मूल्यों का आयात किया है उस मौद्रिक रूप को आप यहाँ पर लिखेंगे डॉलर के रूप में, और जितने वस्तुओं का निर्यात किया है उसे भी यहाँ पर डॉलर के रूप में प्रदर्शित किया जाएगा। जब हम अदृश्य में आते हैं तब आपको यहाँ पर तीन कंपोनेंट दिखते हैं। सबसे पहले दिखता है सेवाएं, सर्विसेज। भारत ने कितनी सर्विसेज विदेशों को दी हैं और कितनी विदेशियों की सर्विसेज भारत के आई हैं। फिर यहाँ पर है आय, इनकम। तो इनकम के यहाँ पर तीन सब कैटेगरीज दिख रहे हैं, लाभ, ब्याज और लाभांश। फिर उसके बाद आता है अंतरण, ट्रांसफर्स, रेमिटांस। अब ये अंतरण क्या है तो एक देश से दूसरे देश में जो उसके नागरिक ट्रांसफर करते हैं, रेमिटांस, प्रेषित धन। अब ये सारे कंपोनेंट यहाँ पर लिखे हुए हैं। अब इसको व्यवस्थित कैसे किया जाता है तो व्यवस्थित किया जाता है नेट वैल्यू के आधार पर। जैसे कि मान लेते हैं कि ये बहुत ही जल्दी बनाया गया भारत है। अब इसमें अगर आप देखें तो कुछ यहाँ पर डॉलर अगर भारत में प्रवेश करते हैं तो वह भारत के लिए भारत में आने वाली राशि, तो उसे हमने यहाँ पर प्लस में शो कर दिया। और कुछ डॉलर अगर यहाँ पर भारत से बाहर चले जाते हैं तो वह क्या हो गया हमारे लिए नेगेटिव। डॉलर पर हम इसलिए बात कर रहे हैं क्योंकि जब बैलेंस ऑफ पेमेंट मेंटेन किया जाता है तो डॉलर के रूप में दर्शाया जाता है। अब जब इन दोनों का नेट वैल्यू निकाला जाता है और नेट वैल्यू पर अगर वैल्यू नेगेटिव आती है तो हम यह कहेंगे कि भारत घाटे की स्थिति में है, और अगर नेट वैल्यू पॉजिटिव पर आती है तब हम कहेंगे कि भारत अधिक की स्थिति में है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम यहाँ पर देखें कि मान लेते हैं कि तीन सौ हज़ार मिलियन डॉलर का हमने यहाँ पर इंपोर्ट किया। इंपोर्ट जब किया तो हमारे देश से राशि बाहर गई, अर्थात ये हमारे लिए नेगेटिव। लेकिन अगर आप एक्सपोर्ट देखें तो मान लेते हैं कि 250 यहाँ पर हमारे देश में आ रहा है, अगर वस्तु हमने बेचा है तो हमारे देश में राशि आएगी। तो इस समेशन पर अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको वैल्यू लगभग 145 के आसपास प्राप्त हो रही होगी। तो आप क्या कह सकते हैं? आप यह कह सकते हैं कि वस्तुओं के आयात और निर्यात पर भारत में घाटे की स्थिति देखने को मिल रही है। और अगर ये स्थिति विपरीत होती, अगर ये नेट वैल्यू अगर पॉजिटिव आता तो आप कहते हैं कि भारत जो है व्यापार की स्थिति पर वस्तु और सेवाओं के निर्यात आयात पर अधिक की स्थिति बनाता है। अब इन सारे ही आंकड़ों पर आधारित हम प्रश्न देखेंगे या फिर इस टॉपिक से कैसे प्रश्न डिजाइन किए जाते हैं वो सब हम देखेंगे। अब कुछ यहाँ पर भारत के आर्थिक सर्वेक्षण के जो आंकड़े थे उसे यहाँ पर हम लिख देते हैं और उसके बाद अगर हम प्रश्नों पर जाएंगे तो उन आंकड़ों से हम ज़्यादा बेहतर तरीके से प्रश्न आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। चलिए, हमने यहाँ पर कुछ आंकड़े दर्शाए हैं। ध्यान रखिएगा, आंकड़े थाउजेंड मिलियन डॉलर पर हैं और यह जो आंकड़े हैं ये भारत के आर्थिक सर्वेक्षण से लिया गया है और 2018-19 वित्तीय वर्ष के अप्रैल दिसंबर तक है। इन आंकड़ों को याद करना है क्या? तो नहीं, तो आंकड़ों की ज़रूरत क्यों, समझने के लिए। चलिए, अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जब हम विजिबल्स पर देखते हैं तो अब हमें यहाँ पर नेगेटिव वैल्यू यहाँ पर प्राप्त हो रहा है। इस नेगेटिव वैल्यू यानी कि घाटे की स्थिति यहाँ पर बन रही है, जैसा मैंने थोड़ी देर पहले बताया। तो ये घाटे की वैल्यू यहाँ पर क्यों बन रही है? क्योंकि जब हम यहाँ पर इंपोर्ट पर देखते हैं तो माइनस थ्री नाइन्टी फाइव और एक्सपोर्ट पर देखें तो प्लस टू फिफ्टी, और जब इन दोनों की नेट वैल्यू हम यहाँ पर निकालते हैं तो हमें यहाँ पर नेगेटिव पर देखने को मिलता है। अदृश्य पर अगर हम आए तो यहाँ पर हमें प्लस नाइन्टी थ्री पॉइंट फोर मिलता है अदृश्य का, और ये अदृश्य का ये नाइन्टी, ये वैल्यू कैसे बना? तो इन तीनों कंपोनेंट को जोड़ने के बाद सेवाओं पर हम देखते हैं प्लस सिक्सटी। इसका क्या अर्थ है कि जितनी सेवाएं भारत निर्यात करता है, जैसे एग्जांपल के तौर पर हम टूरिज्म लेते हैं, तो जितने टूरिज्म भारत में आते हैं उससे कम टूरिज्म भारत से विदेश में जाते हैं। तो जब भारत में ये टूरिस्ट आते हैं, सैलानी आते हैं, तब वो हम क्या कर रहे होते हैं, हम पर्यटन को निर्यात कर रहे होते हैं और उस समय जो राशि हमारे पास प्राप्त होती है वो हमारे लिए पॉजिटिव है। और जब हमारे देश के लोग जब बाहर टूरिस्ट पर जाते हैं तब हम सर्विसेज या फिर ये टूरिज्म का इंपोर्ट कर रहे होते हैं और हमारे देश से राशि जा रही होती है। इस आधार पर आप अगर दोनों का नेट वैल्यू निकालें तो आपको पॉजिटिव आता है, अर्थात सेवाओं का निर्यात और सेवाओं का आयात में सेवाओं के निर्यात की मूल्य यहाँ पर ज़्यादा होगी और इसलिए हमें यहाँ पर अधिक के वाला साइन देखने को मिल रहा है। लेकिन जब हम इनकम वाले साइन पर आते हैं तब हमें यहाँ पर नेगेटिव मिलता है। ये ऐसा क्यों? ये ऐसा इसलिए क्योंकि इस सारे कंपोनेंट पर हमें घाटे की स्थिति देखने को मिलेगी।
अब ये सारे घाटे की स्थिति क्यों बनती है? क्योंकि ये सारे कंपोनेंट पॉजिटिव या फिर अधिक की स्थिति बनते हैं। ध्यान रखिएगा, पॉजिटिव और नेगेटिव साइन आप प्रॉफिट या लॉस को ना जाए, मतलब कि अगर आप ये ना समझे कि अगर पॉजिटिव साइन है मतलब हमारे देश के लिए अच्छा है और नेगेटिव साइन है मतलब हमारे लिए देश के लिए बुरा है। इस पॉजिटिव और नेगेटिव साइन का सिर्फ केवल और केवल एक ही मतलब है, राशियों के प्रवाह को दर्शाना। जो हमारे देश में राशि आएगी वो पॉजिटिव है, जो देश से बाहर जाएगी वो नेगेटिव होगी। अब यहाँ पर हम देखें तो मैंने कहा कि ये सारे वैल्यू नेगेटिव आएंगे क्योंकि ये सारे वैल्यू पॉजिटिव हैं। चलो चलिए इसी पर ही बात कर लेते हैं। पहले जब हम यहाँ पूंजीगत खाते पर उधार देखते हैं और उसमें अधिक देते हैं, इसका ये अर्थ है कि हम ज़्यादा उधार लेते हैं। देखिए, जब उधार देने की राशि और उधार लेने की राशि को जब हमने जोड़ा तब यहाँ पर हमें पॉजिटिव मिला, मतलब हमारे देश में प्रवाह होने वाली राशि ज़्यादा थी, अर्थात हम एक ऋणी राष्ट्र हैं, हम जितना उधार देते हैं उससे कहीं ज़्यादा उधार लेते हैं, जिस कारण से ये यहाँ पर पॉजिटिव बना हुआ है। फिर उसके बाद बैंकिंग कैपिटल पर आते हैं, यहाँ पर भी पॉजिटिव, अर्थात हमारे देश में विदेशों से पैसे हमारे देश के बैंकों में ज़्यादा आते हैं तुलनात्मक रूप से जो हमारे देश से बाहर जाते हैं। निवेश की अगर स्थिति देखें तो निवेश में भी आप देख रहे होंगे कि पॉजिटिव है, अर्थात जितना विदेशी हमारे देश में निवेश करते हैं उससे कम निवेश हमारे देश के लोग विदेशों में करते हैं। तो अगर आप ये सारी चीज़ें समझ गए तो चलिए इस ऋण से हम आते हैं ब्याज में। अगर हम ज़्यादा उधार लेते हैं तो जाहिर सी बात है कि ब्याज का जब नेट वैल्यू निकालेंगे तब ब्याज चुकाने वाली, ब्याज अदायगी वाली राशि ज़्यादा होगी, अर्थात ब्याज के परिप्रेक्ष्य में हमें नेगेटिव वैल्यू देखने को मिलेगा क्योंकि ब्याज की राशि ज़्यादा जा रही है, तो इसलिए ये वैल्यू हमारी नेगेटिव या घाटे की स्थिति पर होगा। ये लाभ और लाभांश ये निवेशों पर आधारित है। जब भी कोई विदेशी निवेशक आकर भारत में निवेश करता है, अर्थात कुछ कंपनियों के शेयर खरीद लेता है, तो उसके बाद जब ये शेयर खरीदता है तब ये आपके लिए पॉजिटिव है, लेकिन जब उसको उस शेयर के रेशियो पर, उसके अनुपात पर लाभांश होता है, डिविडेंड होता है, तब वह अपने देश ले जाता है, तो ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आता है, इसलिए लाभांश और लाभ जाएगा, अर्थात यहाँ पर आपको नेगेटिव वैल्यू देखने को मिलेगी। नेगेटिव वैल्यू का अर्थ यह है कि जितना हमारे देश से विदेशियों ने लाभ कमाया उसकी तुलना पर हमने विदेशों से लाभ कमाकर भारत के सीमा के भीतर में लाया। उसके बाद आप अगर अदृश्य पर आए अंतरण में तो फिर आपको पॉजिटिव मिलता है, क्योंकि सबसे बड़ा हिस्सा बन जाता है यहाँ पर रेमिटांस, प्रेषित धन। ये कौन सा धन होगा? जो हमारे देश के नागरिक बाहर जाकर कार्यरत है और वह अपनी कमाई का हिस्सा अपने देश में लाकर बेच रहे हैं। अब इस पर, इस जानकारी के आधार पर हम आते हैं प्रश्न को सॉल्व करने। प्रश्न कहता है किसी देश का भुगतान संतुलन किसका व्यवस्थित अभिलेख है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन अगर आप देखें, किसी निर्धारित समय के दौरान सामान्यतः एक वर्ष में किसी देश का समस्त आयात और निर्यात का लेन देन। दूसरा यहाँ पर हम कथन देखें, किसी वर्ष में एक देश द्वारा निर्यात की गई वस्तु, यह कथन गलत हो जाएगा क्योंकि सिर्फ निर्यात का अभिलेख नहीं होता भुगतान संतुलन। ऑप्शन सी पर चलें, एक देश की सरकार और दूसरे से देश की सरकार के बीच आर्थिक लेन देन। तो ध्यान रखिएगा ये राष्ट्रों का लेन देन है और सरकारों का नहीं। ध्यान रखिएगा, राष्ट्र अर्थात सरकार नहीं और सरकार अर्थात राष्ट्र नहीं। आजकल बहुत कंफ्यूजन होता है इन शब्दों पर, तो आप इसे क्लियर रखें। फिर उसके बाद आते हैं ऑप्शन डी पर, एक देश से दूसरे देश को पूंजी का संचलन। तो सिर्फ पूंजी का संचलन नहीं है, यहाँ पर वस्तुओं का संचलन भी होता है। तो दिए गए चारों ही ऑप्शन पर तीन ऑप्शन को हमने जब गलत ठहरा दिया तो सबसे उपयुक्त ऑप्शन हमें मिलता है ऑप्शन ए, किसी निर्धारित समय के दौरान सामान्यतः एक वर्ष में किसी देश का समस्त आयात और निर्यात का लेन देन। आपके मन में यह डाउट आ सकता है कि सिर्फ आयात और निर्यात का लेन देन नहीं है, ये तो निवेशों का भी है और बैंकिंग पूंजी का भी है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर सामान्यतः शब्द जोड़कर अपने इस स्टेटमेंट को इसे थोड़ा सा फ्लेक्सिबल रखने का प्रयास किया है। तो लेकिन इन चारों ही ऑप्शन पर सबसे उपयुक्त और सबसे सही भी यह पहला ही ऑप्शन लगता है, इसलिए पहला ऑप्शन हमारा सही होता है। चलिए अब हम आते हैं दूसरे क्वेश्चन पर। भुगतान संतुलन के संदर्भ में निम्नलिखित में से किससे चालू खाता बनता है? तो देखिए इसमें दिया गया है व्यापार संतुलन। व्यापार संतुलन क्या होता है या फिर बैलेंस ऑफ ट्रेड? तो बैलेंस ऑफ ट्रेड होता है इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बीच का नेट वैल्यू, क्योंकि जब आप ट्रेड की बात कर दें तो यहाँ पर वस्तुओं के व्यापार की बात हो रही है, इसे कहते हैं बैलेंस ऑफ ट्रेड। तो चलिए, तो सबसे पहले यहाँ पर चालू खाते के हिस्से में क्या आता है? हाँ, ये बैलेंस ऑफ ट्रेड आता है। दूसरा अगर देखें विदेशी परिसंपत्तियां या फिर आपके यहाँ पर फॉरेन एसेट्स, तो ये चालू खाते में नहीं आता, ये पूंजी खाते पर आता है। अदृश्यों का संतुलन, देखिए अदृश्य वाला कंपोनेंट भी किसके अंडर पर आता है? चालू खाते के अंडर में आता है। तो ये तीसरा वाला इसका कंपोनेंट हो गया। अब आते हैं विशेष आहरण अधिकार या फिर स्पेशल ड्राइंग राइट्स, तो ये आपके फॉरेक्स रिजर्व का पार्ट बनता है, ये दोनों ही खातों का हिस्सा आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो चालू खाते पर अगर आप देखें तो पहला घटक और तीसरा घटक इसका एक हिस्सा बनता है, और नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए, तो हमने चुन लिया और वह है ऑप्शन सी एक और तीन। अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। व्यापार संतुलन में निम्नलिखित में से कौन सम्मिलित होता है? तो जैसा मैंने आपको बताया, व्यापार संतुलन में सिर्फ वस्तुओं को सम्मिलित किया जाता है, वस्तुओं के आयात निर्यात को, सेवाओं को सम्मिलित नहीं किया जाता। तो इस आधार पर हमारा सही ऑप्शन बन जाता है ऑप्शन ए, वस्तु। सेवाएं सम्मिलित नहीं होगी, भुगतान का हस्तांतरण भी सम्मिलित नहीं होगा क्योंकि वो यहाँ पर आ जाता है जिस पर हमने, जिसे हमने रेमिटांस कहा, और उपयुक्त सभी तो नहीं आएगा। तो सही ऑप्शन हो जाता है वस्तुएं जो व्यापार संतुलन का भाग बनती हैं। चलिए अब हम आते हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न पर। कथन और कारण पर आधारित यह प्रश्न है। प्रश्न कहता है आर्थिक उदारीकरण एक महत्वपूर्ण नीति साधन है, पूंजीगत माल पर आयात शुल्क में कमी। पूंजीगत माल पर आयात शुल्क में कमी अर्थात इंपोर्ट ड्यूटी कम कर देना, किस पर? कैपिटल गुड्स पर। कैपिटल गुड्स का क्या तात्पर्य होता है कि ऐसे वस्तुएं जिसका प्रयोग करके हम अंतिम या फाइनल या फिनिश गुड्स को प्रोड्यूस करें। कारण कहता है कि इसके पीछे कारण के बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है, आयात शुल्क में कमी से स्थानीय उद्यमियों को विश्व बाजार का सामना करने के लिए प्रौद्योगिकी का सुधार करने में सहायता मिलती है। तो जरा इसके बारे में इसे बहुत ही आसान शब्दों में अगर हम समझ लें तो क्या कहा जा रहा है। सबसे पहले तो यहाँ पर जो महत्वपूर्ण शब्द दिया गया है वह है उदारीकरण, जिसे हम कहते हैं लिबरलाइजेशन। अब ये लिबरलाइजेशन क्या है, तो इसके लिए हमें थोड़ा सा उन्नीस सौ इक्यानवे के बारे में जानना होगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में इसी भुगतान के संतुलन पर कुछ संकट आई थी और उस समय उन्नीस सौ इक्यानवे पर नई आर्थिक सुधार नीति लाई गई जिसमें लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन तीन यहाँ पर प्रिंसिपल्स रखे गए, पिलर्स रखे गए। लिबरलाइजेशन जो उसमें एल, एलपीजी का एल, वह यह दर्शाता है कि जो भी हमारे देश के उत्पादन करता है उनको आज़ाद कर दिया जाए, उनको छूट दे दिया जाए, या जो सरकार की आवश्यकता से अधिक हस्तक्षेप है उन नीतियों को थोड़ा सा कम किया जाए और बाजार की शक्तियों अर्थात मांग और आपूर्ति के आधार पर हमारे देश के निजी क्षेत्रों को छूट दे दी जाए उत्पादन करने के लिए। यह लिबरलाइजेशन का एक पिलर या फिर उस सुधार का एक पिलर है एलपीजी पे ये लिबरलाइजेशन। अब हम आते हैं यहाँ पर कि इस लिबरलाइजेशन पर जब आपने बाजार की शक्तियों पर अपने निजी क्षेत्रों को छूट दे दिया, अर्थात अब वो डिमांड एंड सप्लाई के आधार पर प्रोड्यूस करें, जितनी डिमांड है उतनी प्रोड्यूस करें और उसे बेचें। इसके लिए अब क्या चाहिए? ने एक अपने वस्तुओं को बेचने के लिए या जो बाजार में मांग है उस मांग के अवसर का लाभ लेने के लिए इन निजी क्षेत्रों को, हमारे देश के भीतर के निजी क्षेत्रों को इस तरीके के वस्तुओं का उत्पादन करना होगा, इस गुणवत्ता का उत्पादन करना होगा जिसकी मांग बाहर की बाजारों पर बने। अब उच्च गुणवत्ता वाले वस्तुओं का उत्पादन कर कैसे पाएंगे जब आप एक अच्छी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे। अच्छी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने के बाद ही आप अच्छी टेक्नोलॉजी या अच्छे क्वालिटी के गुड्स प्रोड्यूस कर पाओगे, तब जाकर आप डिमांड को फुलफिल कर पाओगे जो विदेशों में है।
अब इसके लिए आपको क्या चाहिए? इसके लिए चाहिए technology. Higher quality of goods production के लिए आपको हायर क्वालिटी ऑफ टेक्नोलॉजी चाहिए। अब ये कहाँ से आएगा? तो आप आयात शुल्क को अगर कम कर देंगे तो कैपिटल गुड्स आसानी से या फिर हमारे घरेलू जो उत्पादक हैं उनको आसानी से उपलब्ध हो जाएगा, सस्ते दर पर उपलब्ध हो जाएगा। और उन कैपिटल गुड्स का इस्तेमाल करके हम फिनिश गुड्स अर्थात उच्च गुणवत्ता वाले फिनिश गुड्स बनाकर बेच पाएंगे। तो इस तरीके से या यह जो प्रश्न का उत्तर अगर आप देखें तो सही आपको दिखता है ऑप्शन ए। ए और आर दोनों सही हैं, ए की सही व्याख्या आर करता है। तो किसका अर्थ यह है कि बिल्कुल आर्थिक उदारीकरण की एक महत्वपूर्ण नीति साधन जरूर पूंजीगत माल पर आयात शुल्क में कमी करना है। और उसके पीछे कारण क्यों क्यों किया जाता है? तो यह कारण भी सही है क्योंकि आयात शुल्क में कमी हो जाने से स्थानीय अर्थात घरेलू उद्यमियों को विश्व बाजार का सामना करने के लिए अर्थात कॉम्पीट करने के लिए एक अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट बनाना होगा और वह एक अच्छी टेक्नोलॉजी से होगा। तो यह स्टेटमेंट कि विश्व बाजार का सामना करने के लिए प्रौद्योगिकी का सुधार करने में सहायता मिलेगी, यह इस कथन को बिल्कुल सही साबित करता है, इसलिए हमारा ये सही ऑप्शन हो जाता है ऑप्शन ए। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। प्रश्न कहता है मुद्रा के अवमूल्यन का अर्थ है डिप्रिसिएशन ऑफ मनी। यहाँ पर दिखा हुआ है तो अंतर्राष्ट्रीय, सबसे पहला ऑप्शन, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में प्रयुक्त मुद्राओं की तुलना में देश की मुद्रा का मूल्य घट जाना। ऑप्शन बी कहता है मुद्रा विशेष को अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अपना उचित मूल्य अकवाना, अकवाने देना। चलिए ऑप्शन सी कहता है कुछ पूर्व निर्धारित मुद्राओं के समूह में मूल्य में आने वाले परिवर्तनों के साथ मुद्रा विशेष का मूल्य निर्धारित करना। तो देखिए इन सारे ही कथनों पर अगर हम जाएं तो बहुत ही जटिलता यहाँ पर हमें कथनों पर देखने को मिल रही है, जिसका कोई विशेष यहाँ पर अर्थ नहीं निकल रहा है। तो हमें अनावश्यक ऐसे जटिल शब्दों और जटिल कथनों पर फंसने का कोई औचित्य बनता नहीं है। और जो सही ऑप्शन सबसे सरल स्टेटमेंट पर देखने को मिल रहा है वह है ऑप्शन ए, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में प्रयुक्त मुद्राओं की तुलना में देश की मुद्रा का मूल्य घट जाना। अर्थात जैसे अभी आप वर्तमान में देखें तो एक डॉलर के तुलना पर अगर भारतीय रुपीस की अगर आप देखें, रुपए की आप देखें तो लगभग तिहत्तर से चौहत्तर रुपए के आसपास बनी हुई है। जब हम बोले रुपी डिप्रिशिएट हो जाना अर्थात एक डॉलर की तुलना पर रुपए की वैल्यू और डिप्रिशिएट अर्थात चौहत्तर से और बढ़कर हो सकता है पचहत्तर चली जाए, तब आप डिप्रिसिएशन ऑफ मनी कहेंगे यहाँ पर। तो चलिए इस प्रश्न के बाद हम अगले प्रश्न पर आते हैं। प्रश्न कहता है निम्नलिखित कार्रवाइयों पर विचार करें जो सरकार द्वारा लिए जा सकते हैं। यहाँ पर पहली कार्रवाई दिख रही है घरेलू मुद्रा का अवमूल्यन, दूसरा कहता है निर्यातों को मिलने वाली आर्थिक सहायता में कटौती, और तीसरा कहता है उन उपयुक्त नीतियों को लागू करना जिससे देश में अधिक एफडीआई तथा एफआईआई से अधिक निधि आए।
उसके बाद पूछा गया है उपयुक्त में से कौन सी क्रिया क्रियाएं चालू खाते के घाटे को घटाने में सहायक साबित हो सकती हैं। तो चलिए अगर आप देखें तो इस प्रश्न पर बहुत सारे कंसेप्ट पर आधारित आपसे जानकारी की मांग या प्रश्न कर रहा है और इसे सॉल्व करने के लिए कुछ शब्दों की जानकारी हमें होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो हम यही समझते हैं कि चालू खाता घाटा या करंट अकाउंट डेफिसिट का अर्थ क्या होता है। देखिए, चालू खाते में जब नेगेटिव वैल्यू हो तो नेगेटिव वैल्यू को मैंने कहा था घाटे की स्थिति। चालू खाते पर अगर नेगेटिव वैल्यू आता है तो हम उसे चालू खाता घाटा कहते हैं। अभी दिए गए आंकड़ों के आधार पर भी आप समझ सकते हैं कि अगर चालू खाता अगर आप देखते हैं तो दृश्य में आपको माइनस वन फोर्टी फाइव और अदृश्य में प्लस नाइन्टी थ्री पॉइंट फोर आपको वैल्यू देखने को मिलता है और यह वैल्यू यहाँ पर आपको देखने को मिलता है नेगेटिव पर, और यह नेगेटिव वैल्यू बताता है कि चालू खाते में हम घाटे की स्थिति पर हैं। अब अगर ये घाटे की स्थिति बहुत ज़्यादा होने लगेगी तो आप इससे बहुत बड़ा नकारात्मक प्रभाव भारत में देखेंगे, जिसे हमने 1990 के दशक के शुरुआत पर देखा था भुगतान के संतुलन के संकट के रूप में। उस समय चालू खाता घाटा इतना ज़्यादा बढ़ चुका था कि इस नेगेटिव वैल्यू को हम पूंजी खाता की सहायता से भी पूर्ण नहीं कर पा रहे थे। तो अब यहाँ पर प्रश्न कहता है कि हमने तो चालू खाता घाटा समझ लिया, प्रश्न कहता है उपयुक्त में से कौन सी क्रियाएं चालू खाता घाटा के घटाने में सहायक साबित होगी, मतलब इसे कम करना है, अर्थात इस वैल्यू को कम करना है। अब ये वैल्यू कम कब आएगी? जब यहाँ पर दृश्य और अदृश्य में लिखे गए सारे वैल्यूज पर पॉजिटिव वाला जो भाग है वो हमें बढ़ता हुआ दिखे और नेगेटिव वाला भाग हमें कम होता हुआ दिखे, तब हमें यहाँ पर ये जो वैल्यू है नेगेटिव पर इतनी ज़्यादा ये कम दिखने को मिलेगी और यहाँ पर कम होती हुई वैल्यू फिर चालू खाता घाटा भी कम हो जाएगा। तो देखते हैं सबसे पहले तरीके के बारे में। सबसे पहला तरीका कहता है घरेलू मुद्रा का अवमूल्यन होना। मान लेते हैं एक डॉलर सत्तर रुपए के बराबर की यहाँ पर एक्सचेंज रेट चल रही है। अब अगर हम एक डॉलर के बदले अपनी मुद्रा को पचहत्तर रुपए तक लेकर आ जाएं या फिर इसे हम डिप्रिशिएट कर दें, डिवैल्यूएट कर दें, तो क्या होगा? होगा यूं कि अब पहले केस पर कोई भी एक व्यक्ति या विदेशी व्यक्ति एक डॉलर देकर सत्तर रुपए की वस्तुएं लेकर जा रहा था। हम यहाँ पर एग्जाम्पल ले लेते हैं कि एक रुपए बराबर एक चॉकलेट, एक डॉलर देकर सत्तर चॉकलेट लेकर जा रहा था। अब इस स्थिति पर एक डॉलर देकर पचहत्तर चॉकलेट लेकर जाएगा, अर्थात हमारा एक्सपोर्ट सेक्टर बढ़ने लगेगा, क्योंकि अब हमारी वस्तुएं सस्ती लगने लगेगी। अर्थात रुपये को डिवैल्यूएट करने से हमारा एक्सपोर्ट सेक्टर यहाँ पर बढ़ेगा, अर्थात ये जो पॉजिटिव वाला वैल्यू है वह बढ़ेगा, जिससे यहाँ पर कम नेगेटिव वैल्यू आएगी और हमें करंट अकाउंट डेफिसिट कम होता हुआ दिखेगा। तो पहला कार्रवाई बिल्कुल उपयुक्त है। दूसरा, निर्यातों को मिलने वाली आर्थिक सहायता में कटौती, ये गलत हो जाएगा। अगर आप इसमें सहायता को काट देंगे तो हमारा एक्सपोर्ट सेक्टर अगर बढ़ेगा नहीं तो हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट भी कम होगा नहीं। तो हमें इनमें बल्कि निर्यात में और हमें आर्थिक सहायता वृद्धि करने की आवश्यकता होती है।
तो दूसरा कार्रवाई बिल्कुल भी उपयुक्त नहीं है चालू खाता घाटे को घटाने के लिए। अगर हम तीसरे कथन पर जाए, उन उपयुक्त नीतियों को लागू करना जिससे देश में अधिक एफडीआई और एफआईआई से अधिक निधि आए। अब हम बात करते हैं यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट की। फॉरेन इन्वेस्टमेंट, विदेशी निवेश कब आएंगे? जब हमारे देश में उसे निवेश करने से लाभ मिले और हमारे देश में निवेश करना उसके लिए आसान हो। तो हम ऐसी नीतियां बनाएंगे। हम नीतियां कैसे बनाएंगे? हम यहाँ पर बहुत सारे सेक्टर्स को विदेशी निवेशों के लिए खोल देंगे कि आप आइए या विदेशी व्यक्ति आए और काफ़ी आसान नियम और शर्तों के आधार पर हमारे देश में वो इन्वेस्टमेंट करे, जिससे हमारे देश में उत्पादन में वृद्धि हो। खासकर जब विदेशी निवेश आते हैं तो अपने साथ में डॉलर के साथ साथ में भी वो अपने साथ में टेक्नोलॉजी लाते हैं, क्योंकि उन्हें लाभ अर्जित करना है और उच्च टेक्नोलॉजी से हमें उच्च गुणवत्ता वाले वस्तुओं का उत्पादन होता हुआ दिखेगा। तो अगर हम ऐसे नियम कायदे बनाएं जिससे फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगा तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट के साथ वो टेक्नोलॉजी भी आएगी, जिससे हायर क्वालिटी प्रोडक्ट का प्रोडक्शन होगा, जिससे हमारा एक्सपोर्ट बढ़ेगा और चालू खाता घाटा हमारा कम होगा। तो इस तरीके से आप इसका सही आंसर चुनेंगे ऑप्शन डी, एक और तीन कथन सबसे उपयुक्त हमें दिख रहा है कार्रवाई के रूप में, जो करंट अकाउंट डेफिसिट को गिराने के लिए, कम करने के लिए सहायक साबित होगी। चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश तथा संस्थागत विदेशी निवेश दोनों ही किसी देश में निवेश से संबंध। निम्नलिखित में से कौन सा कथन दोनों के बीच एक महत्वपूर्ण भिन्नता को सबसे अच्छे ढंग से व्यक्त करता है? तो चलिए देखते हैं पहले कि एफडीआई और एफआईआई का अर्थ क्या होता है। एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, विदेशी प्रत्यक्ष निवेश, अर्थात कोई एक विदेशी कंपनी, विदेशी संस्था, विदेशी इंस्टीट्यूट जब प्रत्यक्ष तौर पर भारत की सीमा के अंदर अगर आकर व्यापार करता है, निवेश करता है, तो भारत के लिए वह एफडीआई होगा। उदाहरण के तौर पर आप डोमिनोज को ले सकते हैं, आप ले सकते हैं वॉलमार्ट को। ये दोनों ही कंपनियां विदेशी कंपनियां हैं और ये कंपनियों ने क्या किया, भारत में आकर डायरेक्टली अपने नाम से या फिर खुद ही यहाँ पर अपने आउटलेट डाला, अपना दुकान डाला और आकर यहाँ पर व्यापार करने लगे। इनके द्वारा हमारे देश में निवेश कर दिया गया। अब हम बात करते हैं तो एफआईआई क्या हुआ। एफआईआई फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट, जैसे फॉर एग्जांपल भारत की कंपनी हम ले लेते हैं रिलायंस। अब कोई विदेशी भारत के कंपनी पर, ऐसी कंपनी जो भारत की है, भारत पर कार्यरत है और इन कंपनियों के शेयर को खरीदता है, खरीदता है शेयर को, अर्थात कुछ राशि उसने भारत की कंपनी पर लगा दिया, अर्थात निवेश लगा दिया लाभ अर्जित की कामना करते हुए। अब ये जो विदेशियों द्वारा इन्वेस्टमेंट किया गया है, ये भारत के इंस्टीट्यूट पर इन्वेस्टमेंट किया गया है, इसलिए इस प्रकार के इन्वेस्टमेंट को हम एफआईआई या फिर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट कहते हैं। डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पर वह कंपनी जो या फिर वह निवेशक जो निवेश करता है वो भारत की किसी कंपनी पर अपना योगदान नहीं देगा, उसके रूप पर या उसके सहारे अपना निवेश नहीं करेगा। वह स्वयं वह इंस्टीट्यूट वह कंपनी भारत पर जब उतर आए, जैसे कि डोमिनोज और वॉलमार्ट, तो हम उसे कह देंगे एफडीआई। अब इस जानकारी के आधार पर हम सही ऑप्शन का चयन करें तो ऑप्शन हमें मिलता है ऑप्शन बी। देखिए एफआईआई व्यापक स्तर पर पूंजी उपलब्धता बढ़ाने में सहायक है। जब आपने यहाँ पर एफआईआई देखा तो बहुत ज़्यादा लोग या फिर बहुत ज़्यादा विदेशियों के पास भारत की बहुत सारी कंपनियों की बड़ी मात्रा एक व्यापक यहाँ पर निवेश का अवसर प्रदान कर रही होती है। अर्थात भारत की बहुत सारी कंपनियाँ जो शेयर बाजारों पर लिस्टेड हैं, उन कंपनियों पर बहुत सारे व्यक्ति अपनी क्षमता के आधार पर निवेश करते जाएँगे। तो एफआईआई व्यापक स्तर पर, एक बड़े स्तर पर पूंजी उपलब्ध कराने में सहायक होती है। मतलब बहुत सारी कंपनियों पर बहुत सारे लोग अपनी क्षमता पर निवेश कर सकते हैं, जबकि एफडीआई का लक्ष्य केवल विशिष्ट क्षेत्रों तक सीमित होता है। अब देखिए एफडीआई यानी कि कोई एक ऐसे इंस्टीट्यूट जो डायरेक्टली आकर भारत में निवेश करे, तो डायरेक्टली विदेशी कंपनी को किसी और देश में जाने के लिए एक बहुत बड़ी कंपनी होना आवश्यक होता है। और बहुत बड़ी कंपनी वो भी इस क्षमता की कि अपने देश में रहते हुए भी वो विदेशों में जाकर अपने इंस्टीट्यूट को डाल दे, तो ऐसी कंपनियों की संख्या कम होती है। और साथ ही साथ कुछ विशेष क्षेत्रों पर या कुछ सेक्टर्स तक ही लिमिट होती है उसकी, या फिर आप ये कह सकते हैं कि उन क्षेत्रों पर यह जाती है जहाँ पर अधिक से अधिक लाभ यहाँ पर होता हुआ दिख रहा होगा। लेकिन यहाँ पर कोई भी कंपनी जिसका दीर्घकालिक लाभ नहीं हो रहा है लेकिन शेयर बाजारों पर लिस्टेड है और कुछ उसमें पॉजिटिव अगर टर्न देखने को मिलेगा तो लोग इन्वेस्टमेंट करते जाते हैं, तो इसका जो क्षेत्र होता है वो भी बहुत ज़्यादा होता है और इसका क्षेत्र कम होता है। तो सही ऑप्शन के तौर पर हमें मिलता है ऑप्शन बी। चलिए अब कुछ प्रश्न डायनामिक अप्रोच के साथ जो करंट अपडेटेड होंगे तो देखते हैं। 2018-19 में किस वस्तु का सर्वाधिक आयात किया गया, इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो कई लंबे समय से एक ही आंसर है और वह है कच्चा तेल या क्रूड ऑयल। फिर उसके बाद आयात पर ही अगला यहाँ पर प्रश्न है, 2018-19 में कौन सा देश भारत का सर्वाधिक आयातक राष्ट्र बना? अर्थात हमने इंपोर्ट पर देख लिया कि सबसे ज़्यादा इंपोर्टेड यहाँ पर जो वैल्यू होगी प्रोडक्ट की वो क्रूड ऑयल है। और फिर जब कंट्रीज पर देखा कि किस कंट्रीज से हम सबसे ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं तो उसका सही उत्तर हो जाएगा चीन, ऑप्शन ए। चलिए इंपोर्ट के बाद कुछ प्रश्न यहाँ पर आ जाते हैं एक्सपोर्ट पर। प्रश्न कहता है, अगला प्रश्न कि 2018-19 में किस वस्तु का सर्वाधिक निर्यात किया गया? तो यहाँ पर मिलेगा पेट्रोलियम पदार्थ। अर्थात क्रूड ऑयल लाने के बाद हम उसका रिफाइन करते हैं, हम उसे अन्य उत्पादों में परिवर्तित करते हैं और फिर उसके बाद उसे एक्सपोर्ट करते हैं। चलिए अब यहाँ पर आते हैं अगले प्रश्न पर। जैसे हमने आयातक राष्ट्र देखा वैसे हम निर्यातक राष्ट्र देखेंगे इस प्रश्न पर, और इस प्रश्न का सही उत्तर अर्थात कौन सा देश भारत का सर्वाधिक निर्यातक राष्ट्र बना, तो सही उत्तर हो जाएगा United States of America, USA. चलिए अब एक प्रश्न हम देखते हैं इस क्षेत्र पर, खासकर एफडीआई संबंधित। प्रश्न कहता है भारत के किस राज्य में सर्वाधिक एफडीआई प्राप्त होता है। देखिए कई जगहों पर इसका उत्तर महाराष्ट्र दिखता है और कई जगहों पर इसका उत्तर दिखता है दिल्ली एनसीआर। लेकिन जो सबसे उपयुक्त, सबसे ऑथेंटिक सोर्सेज से हमें यहाँ पर जो डेटा मिला उस आधार पर अभी सर्वाधिक एफडीआई रिसीव करने वाला क्षेत्र बन जाता है एनसीआर या फिर आपका दिल्ली वाला क्षेत्र। चलिए इस प्रकार से हमारा भुगतान के संतुलन संबंधित कंसेप्ट क्लियरिफिकेशन और किस प्रकार का अप्रोच आपको रखना है इसे तैयार करने के लिए, इस पर हमने चर्चा किया। इस वीडियो के लिए इतने क्वेश्चन पर्याप्त हैं। एक वीडियो और इंडियन इकोनॉमी से संबंधित आएगा कल, और उसके बाद इंडियन इकोनॉमी वीडियो सीरीज आपकी समाप्त हो जाएगी। तो चलिए अभी के लिए धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।